Welcome to GK facts current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए अभी जो है रूस यूक्रेन युद्ध को खत्म कराने के ऐक्शन में आया है चीनी राष्ट्रपति xi jinping. ये बात काफी निकल कर आ रही है कि जो चीन के राष्ट्रपति हैं xi jinping, वो रूस यूक्रेन युद्ध को खत्म कराएंगे। अब ये कराते हैं या नहीं, इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। और ये ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि ये इस युद्ध को खत्म कराने वाले, जबकि इनका तो बैकग्राउंड कुछ ऐसा है, ये तो कराने में विश्वास करते हैं ना कि खत्म कराने में। लेकिन अभी बात निकल कर आई है कि रूस यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा हुआ है आज तक, उसे खत्म कराएंगे xi jinping साहब। लेकिन यहाँ पर एक और बात निकल कर आई है कि क्या पीएम मोदी साथ देंगे या नहीं, क्योंकि आपको पता होगा कि पुतिन के दोनों ही बेहतरीन दोस्त हैं xi jinping और मोदी जी, ठीक है ना। तो अब ये भी निकल कर आ रहा है कि जब xi jinping इस मुद्दे को खत्म कराने पर आ गए हैं, अपना भाषण देने वाले हैं, तो क्या मोदी जी भी इनका साथ देंगे या नहीं, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। एक दो नंबर का क्वेश्चन है, आएगा, बाकी आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से और साथ में इंटरव्यू के लिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं और इस बात को समझते हैं। देखिए आप सभी को पता है कि रूस यूक्रेन के बीच का जो युद्ध है वो एक साल पहले शुरू हुआ था और करीबन अब एक साल इसको कंप्लीट होने जा रहा है। इस दोनों युद्ध में ये बताया जा रहा है कि बुरी तरह से फंसा हुआ है कौन? रूस इस युद्ध में बुरी तरीके से फंसा हुआ है। जहां की हमको सुनने को मिल रहा था कि कुछ ही समय में यूक्रेन को खत्म कर दिया जाएगा, यूक्रेन देश को खत्म कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिला है। यूक्रेन बहुत अच्छी तरीके से एक साल से रशिया से जो है लड़ रहा है, रूस से लड़ रहा है। जबकि आपको पता है रूस, अगर मैं बात करूं परमाणु हथियारों के मामले में तो सबसे अग्रणी देश माना जाता है, ठीक है ना। लेकिन इस युद्ध के अंदर ये भी बताया जा रहा है कि अभी तक जेलेंस्की साहब का जो देश है यानी कि यूक्रेन को अभी तक अपने करीबन 1.5वां हिस्सा गंवाना पड़ गया है। यानी यूक्रेन जो है वो आज तक 1/5 हिस्सा अपना गंवा चुका है इस एक साल के अंदर में, ठीक है। ये भी बात आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। अब अभी इस बीच में ये भी देखा गया कि जो अमेरिकी राष्ट्रपति थे जो बाइडन साहब जो थे, इन्होंने कीवी का दौरा कर कर रूस को साफ संदेश दिया कि भाई यूक्रेन को अपना पूरा समर्थन देता रहेगा। ये आप देख सकते हैं कि इन्होंने अभी राष्ट्रपति, ये जो ससुर है, ये बुड्ढा, ये हरामी व्यक्ति है बहुत ज्यादा, है ना। ये अभी हरामी व्यक्ति क्यों है, मैं अभी आगे भी इसके बारे में समझाने वाला हूँ। ये क्योंकि अमेरिका है, अमेरिका कभी भी साथ देने की बात तो करता है, लेकिन फंसाने वाला भी यही व्यक्ति है जो आज इनका समर्थन दे रहा है ना, यूक्रेन को कह रहा है मैं इसको समर्थन दूंगा, फंसाने वाला भी और कोई नहीं है, यही साहब है, ठीक है ना।
तो अभी ये कीवी के दौरे पर गए हुए थे, जिससे इस बात का तो स्पष्टीकरण हो गया कि भैया ये क्या कर रहे हैं, ये एक तरीके से पुतिन साहब को चुनौती दे रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो पुतिन साहब हैं उन्होंने भी ऐलान किया है कि वह रूस पर, मतलब रूस हर कीमत पर अपनी सुरक्षा करेगा, चाहे कोई भी हो जाए, कोई भी देश इनका साथ दे, लेकिन रूस पीछे हटने वाला भी नहीं है। यूक्रेन युद्ध दुनिया को इसने दहला कर रखा हुआ है, अभी तक ये खत्म नहीं हुआ। जहां की सभी ने अनुमान लगाया था कि रशिया यूक्रेन युद्ध है, यूक्रेन एक छोटा सा देश है, ज्यादा कुछ हथियार भी नहीं है, 1-1.5 महीने में या ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 दिन में खत्म हो जाएगा, लेकिन साल भर तक ये युद्ध खिंच गया है, ठीक है। जहां यूक्रेन युद्ध को यूक्रेन युद्ध के महायुद्ध में बदलने का खतरा मंडरा रहा है, वहीं इसी बीच चीन के जो राष्ट्रपति हैं xi jinping, इन्होंने भी जो है ऐलान कर दिया है कि भैया अब वो, मतलब इन्होंने कहा है कि वो इस युद्ध को खत्म कराने का एक्शन प्लान उठा रहे हैं, मतलब एक्शन एक तरीके से भाषण देने वाले ही हैं, जो कि हो सकता है कि पुतिन साहब रुक जाए, ठीक है। लेकिन इसी बीच में पाकिस्तान की भी एक खबर है कि पाकिस्तान जैसे अभी पाकिस्तान में भी दुनिया के अगर बात करें, एक और कंट्री जो हालात खराब चल रहे हैं, तो पाकिस्तान में भी इस समय हालात काफी खराब है, ठीक है। आपको पता है यहाँ कभी या तो बाढ़ आ जा रही है या अभी ये इकोनॉमी से अपनी जूझ रहा है, क्योंकि पूरी तरीके से बर्बाद है ये भाई साहब, ठीक है। इनकी बात ना ही करे तो ज्यादा अच्छा है। क्लियर है ना, ये चीजें हैं, क्लियर हो गया। तो अभी मुद्दा ये उठकर आ रहा है कि भैया जो चीनी राष्ट्रपति हैं xi jinping, ये इस युद्ध को खत्म कराएंगे और कहा यह जा रहा है कि अब पूरी दुनिया की नजर जो है वो भारत पर टिकी हुई है कि मोदी जी साथ देंगे या नहीं, क्योंकि ये दोनों ही जो है इन भाई साहब के बहुत अच्छे फ्रेंड है, है ना। तो ये मुद्दा उठकर आ रहा है कि ये अभी साथ देंगे या नहीं, ठीक है। दूसरी तरफ अब ये जो पूरी रिपोर्ट है जिसमें ये बताया गया है कि ये जिनपिंग जो है वो इस तरीके से बात करने वाले हैं, ये कहा गया है अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विशेषज्ञ है सी राजा मोहन, ये आप जो देख रहे हैं इनका नाम है सी राजा मोहन, और ये the Indian express जो है उसमें इन्होंने लिखा है, छापा है, इस बात को कहा है कि यूक्रेन युद्ध एक साल होने जा रहा है, शांति की राह में कई बाधाएं मौजूद हैं, ठीक है। ये किसके द्वारा कहा जा रहा है? राजा मोहन के द्वारा। ये कहते हैं कि काफी जो है शांति की राह में काफी अड़चने हैं जो कि आ रही हैं, आएंगी आगे भी, ठीक है। लेकिन इन्होंने कहा है कि इस समय दो अलग अलग ट्रेंड दिखाई दे रहे हैं। पहला ये दिखाई दे रहा है कि भैया ठंड का मौसम हो रहा है खत्म, ठीक है, और रूस यूक्रेन के बीच एक बार फिर से भीषण युद्ध हो सकता है अगर इसको रोका नहीं गया, क्योंकि ठंड का मौसम खत्म हो रहा है, धीरे धीरे खत्म हो ही गया है एक तरीके से। रूस पहले ही दोनबास इलाके में अपना अभियान शुरू कर दिया है। अभी रूस ने एक और अभियान शुरू कर दिया है जो कि यूक्रेन के अंदर दोनबास इलाके में शुरू किया है। यूक्रेन ने भी पलटवार तेजी कर दी है, यूक्रेन भी पीछे तो हट नहीं रहा, साल भर से नहीं हटा, अब क्या हटेगा। इसी बीच ऐसी चर्चा शुरू हो गई है कि रूस और यूक्रेन के बीच अभी बातचीत भी चल रही है, इस मुद्दा को शांत करा जा रहा है। अब ये जो पूरा मुद्दा उठाया है वो किसने उठाया है? सी राजा मोहन ने। सी राजा मोहन कहते हैं कि हो सकता है कि दोनों के बीच में एक भीषण युद्ध भी हो सकता है और और ये भी हो सकता है कि दोनों अभी बातचीत भी कर रहे हैं, दोनों मुद्दे इन्होंने रखे हैं। लेकिन इन्होंने भी ये कहा है कि अगर इनको रोकना है तो दो ऐसी कंट्री है जो रोक सकती है, एक है मोदी साहब और एक है xi jinping साहब, ठीक है ना, ये चीज है। चलिए आगे बात करते हैं। अब देखिए अभी क्या हो गया है कि अगर युद्ध हुआ, अगर मान लीजिए पुतिन नहीं रुकते हैं तो एक हमें भीषण युद्ध देखने को मिल सकता है। मैं ये भी कह सकता हूं कि वर्ल्ड वॉर 3 भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि बहुत बड़ा युद्ध होगा। क्यों होगा? कल मैंने आपको एक न्यूज कराई थी जिसमें मैंने ये बताया था कि भैया जो स्टार्ट ट्रेड था, मतलब जो संधि थी, स्टार्ट की संधि जो कि अमेरिका और रशिया के बीच में थी 10 साल वाली, है ना, वो संधि खत्म कर दी गई है। ये मैंने आपको बताया था कल वाली न्यूज, अगर नहीं देखी हो 2 बजे वाली तो देख लीजिएगा। उस न्यूज में ये कहा गया था, स्टार्ट रेट जो था वो ये था कि भैया दोनों देश 1550 से ज्यादा परमाणु हथियारों का निर्माण नहीं करेंगे और ना अपने देश में उसका परीक्षण करेंगे, है ना, 1550 से ज्यादा ये बताया था ना। लेकिन रशिया ने उसे तोड़ दिया और रशिया ने ये भी कह दिया कि वो दोबारा से इन खतरनाक हथियारों का परीक्षण शुरू करेगा। यानी कि वो दोबारा से क्या करेगा, दोबारा से जो परमाणु हथियार है उनका परीक्षण शुरू करेगा। तो आप समझ सकते हैं कि ना तो यूक्रेन पीछे हटने को तैयार है ना रशिया, और रशिया दोबारा से अगर परमाणु हथियारों का जो है दोबारा से उसका निर्माण शुरू करेगा तो बड़ा युद्ध देखने को मिल सकता है। लेकिन राजा मोहन का कहना है कि यूक्रेन में हम ऐसे चरण में पहुंच गए हैं जब भीषण संघर्ष होने जा रहा है, ठीक है। अभी इन्होंने ये भी कहा है कि यहाँ पर हो सकता है कि एक भीषण संघर्ष हो जाए। शांति के लिए भी हाई वोल्टेज प्रयास शुरू हो गया है, ये भी इन्होंने कहा है कि शांति के लिए भी हाई वोल्टेज प्रयास शुरू हो गया। ये प्रयास चीन की ओर से शुरू किया गया है। चीन चाहता है कि वह यूक्रेन में शांति स्थापित करने वाले देश बने। चीन के जो राष्ट्रपति हैं xi jinping इस सप्ताह यूक्रेन युद्ध को एक साल पूरे होने पर शांति भाषण देने वाले हैं। ये एक मोर इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या हो रहा है कि xi jinping जो है वो यूक्रेन युद्ध में जो एक साल कंप्लीट होने जा रहा है उसमें ये क्या करेंगे, शांति भाषण देने वाले। माना जा रहा है कि चीनी राष्ट्रपति इस भीषण युद्ध को खत्म कराने के लिए एक योजना का ऐलान कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि ये ऐसी योजना बना सकते हैं जिसका ये ऐलान कर सकते हैं। बताया गया है कि विदेश मामलों के जो चीनी राष्ट्रपति के दाहिने हाथ हैं कहे जाने वाले पूर्व विदेश मंत्री हैं वांगा। वांगा इस समय फ्रांस, जर्मन, इटली और यूक्रेन के दौरे पर है और यह भी बताया जा रहा है कि इनकी कोशिश यही रहेगी कि किसी तरह से शांति के रास्ते को सुनिश्चित किया जा सके। राजा मोहन ने कहा है कि वांगा या मॉस्को के रूस राष्ट्रपति पुतिन से मुलाकात भी कर सकते हैं।
ठीक है ना। और इनका इस सबको करने का कारण एक ही है कि किसी भी तरीके से शांति स्थापित करना, दोनों देशों को ठंडा कर देना जो कि गर्म पड़े हुए साल भर से। क्लियर। वांगा कहते हैं, वांगा ने संकेत दिया है कि xi jinping अपने भाषण में यूक्रेन से क्षेत्रीय संप्रभुता को बरकरार रखने का महत्व को रेखांकित करेगा, मतलब अपनी बात रखेगा कि भैया आप जो है यूक्रेन की क्षेत्रीय संप्रभुता जो है उसको वो बरकरार रहे, सुनिश्चित रहे उसी तरीके से, ठीक है ना, और रूस का वैधानिक हितों की सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके, ये इनकी तरफ से कहा जा रहा है। क्लियर है। आगे समझिए, अब एक और मुद्दा निकल कर आया कि क्या मोदी जी साथ देंगे? भाई दोनों काफी अच्छे दोस्त है ना, किसके? पुतिन साहब के, तो क्या साथ देंगे? तो राजा मोहन कहते हैं कि चीन के इस प्रयास में भारत भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। इन्होंने कहा है कि भारत भी हो सकता है कि इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा दे। कहा जा रहा है कि इस संकट में गंभीर खिलाड़ी बनने के लिए रूस के दो दोस्त देश चीन और भारत सिर्फ युद्ध को लेकर चिंता जताने के बजाय शांति की दिशा में कुछ ठोस कदम उठाने होंगे। ठीक है, यानी कि इन्हें दोनों देशों को ये कहा जा रहा है कि भैया आप ये मत देखो कि युद्ध होगा, आप ये देखो कि किस तरीके से इन्हें शांत किया जा सकता है, क्योंकि अगर युद्ध हुआ तो फिर दो देशों के बीच में अब नहीं रहेगा, अब ये युद्ध बड़ा होगा। ठीक है ना, इसके बहुत सारे कारण हैं। एक तो रूस की संधि टूट गई है अमेरिका के साथ, ठीक है ना, और अमेरिका साथ दे रहा है एक तरीके से यूक्रेन का, तो आप समझ सकते हैं कि युद्ध कितना बड़ा हो सकता है, समझ रहे हो ना। तो चीनी नेता जो है वांगा, वो अपनी तरफ से कहा है कि चीन अपनी योजनाओं में संप्रभुता, क्षेत्रीय एकजुटता और संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर जोर देगा। उन्होंने कहा है कि रूस के वास्तविक सुरक्षा हितों के सम्मान की जरूरत है। ठीक है, इन्होंने कहा है कि हम किसी भी तरीके से संप्रभुता, क्षेत्रीय एकजुटता को संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर जोर देंगे, मतलब हम कोशिश करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे कि ये दोनों देश एक हो जाए, अच्छे से रहे जैसे रह रहे थे। ये चीजें क्लियर है। आगे राजा मोहन ने कहा है कि इसी बीच भारत भी यूरोप के नेताओं का स्वागत करने जा रहा है। आने वाले दिनों में G20 देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक करेगा। भारत के लिए यूक्रेन में शांति स्थापित करने के लिए एक बड़ा मौका हो सकता है, ठीक है ना, कि वो इनसे बात करे और रोके इन्हें। भारत और चीन दोनों देश ही रूस के करीबी दोस्त हैं। दुनिया को इनसे उम्मीद है कि ये दोनों ही देश पुतिन को युद्ध को खत्म कराने के लिए मनाएंगे। चीन और भारत रूस हमले के अब तक निंदा नहीं की है, दोनों देश चुप हैं इस पर। ठीक है, आपको पता होगा भारत हमेशा निकलता है, बातों को घुमाता है, और चाइना भी कुछ इसी तरीके से कर रहा है, क्योंकि वो दोनों ही नहीं चाहते इस मुद्दे पर बात करना। समर्थन भी नहीं किया है उन्होंने, कहा भी नहीं है कि रशिया अच्छा कर रहा है, यूक्रेन अच्छा कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं बोला। पीएम मोदी ने तो समरकंद में खुलकर पुतिन से यूक्रेन युद्ध को लेकर अपनी चिंता जता दी थी। मोदी और सी दोनों ने परमाणु बमों के इस्तेमाल का कड़ा विरोध भी किया था। बताइए, समझ रहे हो ना। और लेकिन ये जो परमाणु हथियारों का जो विरोध करा है वो तो ठीक है, लेकिन जो पुतिन ने संधि तोड़ दी है और उसने ये भी बोल दिया है कि भैया मैं दोबारा परीक्षण करूंगा, वो एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। तो कहीं ना कहीं दो देश चाइना और भारत इस युद्ध को रोक तो सकते हैं, लेकिन प्रयास करना पड़ेगा, एकजुटता दिखानी पड़ेगी दोनों देशों को, तभी ऐसा हो सकता है। क्लियर है ना? नहीं तो एक भयानक युद्ध, एक भीषण युद्ध हमको देखने को मिल सकता है आने वाले समय में। क्लियर? तो ये पूरा टॉपिक था गाइस, I hope आप इसे अच्छे से जाने होंगे। समझ आया हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। और लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा ज़्यादा, बस आपसे यही चाहिए हमें और कुछ नहीं, ठीक है। सुबह की वोकेबलरी नहीं देखी हो देख लीजिएगा, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, ठीक है। और कल जो है, कल 7 बजे आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें हम लोग आरएसएस के बारे में जानने वाले हैं कि आरएसएस आखिर में क्या है, ठीक है। कल वो 7 बजे मिलेगी, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। Thank you for watching guys, have a nice day, thanks for watching.